नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आफ़र से बहुत स्वागत आपका हमारे चैनल में जैसे के हमने आपको कल बताया था कि एक्स्ट्रा व्यूज हमारे वीडियों के उपर क्यों नहीं प्राप्त होते हैं उसका कारण हमें आपको पता चुके थे और आज हम आपको इस वीडियो के माद्दम से यह जानकारी बताने वाले हैं कि extra views आप किस परकार से अपने वीडियो के उपर प्राप्त कर सकते हो उसके लिए क्या आपको यह मालिज यह 19-20 अपने वीडियो के अंदर बदलाओ करना है वो जानकारी हम आपको बताने वाले हैं और वो 19-20 बदलाओ करने के बाद में आप अपने परतेग वीडियो इसके उपर definite extra views प्राप्त कर सकते हो और अपने चैनल की गरोध भी बहुत तेजी से कर सकते हो तो वीडियो काफी interesting होने वाला है और आप सभी के लिए काफी ज़्यादा फायदेमन सावित होने वाला है तो आप सभी शेनोरोध है कि आप इस वीडियो को सुरूशले एक लास तक पूरा ज़रूर देखेगा विदाउटिस्केप के तो चलिए दोस्तों बिना समय कावाई शिरू करते हैं हमार आज का वीडियो देखेगे दोस्तों सबसे पहले तुम आप सभी को एक छोटी सी जनकारी ज़रूर बताना चाहूंगा अगर आपका नया यूटूब चैनल है और आप अपने चैनल को परमोट कराने चाहते हो तो डिस्क्रप्शन में आपको इस्टाग्राम का लिंक दे जा रहा है Instagram के माध़ देम से आप अपनी channel की information हमारे तक भीष सकते हो ताकि हम हमारे अगले वीडियो के अंदर आपके channel को promote कर सके जिसे आपके वीडियो उसको पर ज्यादा ज्यादा व्यूज की प्राप्ति होती रहे हमारे चैनल की गरोध भी बहुत तेजी से कर सकते हैं तो इसके लिए आपको किसी परगार का कोई भी जीत और मेहनत करने के आवसकता नहीं पड़ेगी किसी परगार का कोई भी जादा बड़ा बदलाव आपको करने के आवसकता नहीं पड़ेगी आपको अपने चैनल को पर regular वीडियोज अप्लोड करने है और उस regular वीडियोज अप्लोड करते करते ही आपको कुछ 19-20 का बदलाव आपको अपने वीडियोज के अंदर करने है जिसके बाद में आपका वीडियोज यूटूब के प्लैटफॉम पर धूम मचाता चला जाएग आपको definite परतिक वीडियोज आपका extra वीडियोज के प्राप्ति करता चला जाएगा तो इसके लिए सबसे पहली चीज़ आपको करने होगी कि आपको अपने परतिक वीडियोज की starting थोड़ी सी strong रखनी होगी जो की जादा से जादा audience को लंबे समय तक रोपकर रख सके यानि कि आप लोग नहीं देख सकते कि आपको वीडियोज को watch porn कर रहे है लेडिस कर रहे है जैंट कर रहे है चोटा बच्चा कर रहे है या फिर age रखती कर रहे है तो जो भी वीडियोज को watch कर रहे है तो आपको अपने वीडियोज की starting इस परकार से रखनी होगी इस परकार से आ आपके वीडियो का audience retention जादा रहेगा और अगर आपके वीडियो का audience retention 40 या 40% से अधिक रहेगा तो definite आपका वीडियो ओटोमेटिकली वाइरल होता चला जाएगा तो सबसे main चीज है कि starting हमारी strong रहनी चाहिए जो कि लंबे समय तक हमारी audience को हमारी वीडियो के उपर रोके रख सके और दूसरा बतलाओ आपको करना है topic best रखना है जियां दोस्तों यानि कि जो भी वीडियो आप बना रहे हो कोसी सी ही किजिए कि best topic आप अपना select करिये या फिर कुछ trending topic आप select करिये जिसके उपर अगर आप वीडियो बनाओगे तो definite आपका वीडियो कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा उपलबदी असिल करता चला जाएगा या फिर ऐसा topic आप select करिये जिसके उपर आपको सबसे ज़्यादा knowledge है अगर आप अपनी knowledge के according अगर आप videos बनाओगे तो definite आप अपने परतिक videos के अंदर better से better performance देश सकोगे और ज़्यादा से ज़्यादा views की प्राप्ति करते चले जाओगे तो topic आप best रखिए ऐसा trending topic रखिए या फिर अपनी knowledge के according आप topic select करिए जिससे आपके videos को पर ज़्यादा से ज़्यादा views की प्राप्ति होती जने जाएगी और तीसरा बदलाओ आपको करना है अगर आप नए यूटूबर होएं तो आपको अपने videos की size ध्यान में रखकर आपको videos बनाना है यानि कि नए यूटूबर के लिए बहुत ही आउशक है और जो यूटूबर पुराने हो चुके हैं पुराने का मतलब जिनका YouTube channel monetize हो चुक है उनके लिए ये चीज मैटर नहीं करती उनके लिए चाहे वो videos की छोटा बनाएं या बड़ा बनाएं उनको तो वही हम channel monetize हो गया तो first priority हमारी यही रहती है कि हम हमारे YouTube channel को किस परकार से monetize कराएं और monetize कराने के लिए आपको अपने channel को पर 1000 subscriber और 4000 watch time hour जल्द से जल्द complete करने होते हैं यानि कि कम से कम समय में अगर आप complete करोगे तो ज़्यादा फाइदा आप ही को मिलेगा तो कोशिस यही किजिए कि अपने YouTube channel का criteria आपको जल्दी से जल्दी complete करना है तो वीडियोज की size को ध्यान में रखकर आप बनाएए और नई YouTuber के लिए बहुत important चीज़ है कि वो अगर छोटा वीडियोज बनाएंगे YouTube आपके वीडियोज को वाइरल करता चला जाएगा YouTube आपके वीडियोज को सजेश्टर लिस्त में डालता चला जाएगा और YouTube आपके वीडियोज को recommend भी करता चला जाएगा तो कोशिस यही करनी है आपको जब तक आपके यूटूब चैनल का 1000 सब्सक्राइबर और 4000 वास्टाम आवर कंप्लिट नहीं हो जाए तब तक आपको अपने वीडियो की साइज छोटी रखनी है छोटी से मतलब है एक मिनट दो मिनट तीन मिनट या मैक्सिमम हम कह सकते हैं चार मिनिट से अधिक आपको अपने वीडियो को नहीं बनाना छोटा वीडियो बनाओगे तो डेफिनिट आपका यूटूब चैनल जल्द से जल्द मॉनिटाइज हो जाएगा वरना लंबे समय तक आपको इस्ट्रकल करना होगा लंबे समय तक आपको ज़्यादा मेहनत करने होगी और वही चीज आपको यह माले जो दो साल तीन साल हम कह सकते हैं कि चार साल बाद में जब आपका चैनल मॉनिटाइज होगा तब आपको आउटपुट ट्राप्त होने लगेगा लेकिन अगर आप स्टार्टिंग से छोटे वीडियो बनाओगे तो हो सकता है दो महीने यह मैक्सिमम तीन महीने में आपका चैनल मॉनिटाइज हो जाएगा और उसके बाद में आपकी अर्निंग यूटूब से स्टार्ट हो जाएगी तो कोसिस यही किजिए चोटा वीडियो आपको बनाते चले जाएगे और चोथा बदलाव आपको करना है अपने वीडियो इसको पर एक्स्टर व्यूज पाने के लिए कि आपको अपने परतेग वीडियो इसकंदर end screen definite लगानी है यानि कि परतेग वीडियो इसकंदर end screen का आपको इस्तमाल जरूर करना है end screen का मतलव क्या होता है मैं आपको पता देता हूँ किसी को नहीं पता होगा वैसे तो मेरे ख्याल से सभी को पता होगा कि end screen का क्या मतलव होता है लेकिन फिल्पी मैं आपकी जानकरी के लिए मैं आपको पता दू end screen का मतलव यह होता है कि जो भी audience हमारे वीडियो को complete watch कर रही है तो हमारे वीडियो को खतम होने से पहले हम 21 second से पहले हमारे कोई भी पुराने वीडियो की दो क्लिप, एक क्लिप, चार क्लिप यानि कि कम से कम एक क्लिप और जादा से जादा चार क्लिप यानि कि हमारे वीडियो का पुराने वीडियो का थम्मेल हम लगा सकते हैं जिससे जो भी audience हमारे वीडियो को complete watch कर रही है तो 21 सेकंड पहले हमने जो भी end screen के अंदर जो भी थम्मेल लगाया तो वो audience क्या करेगी directly उस थम्मेल के ओपर क्लिक करकर हमारे अगले वीडियो उसको पर भी directly जा सकती है और उस वीडियो उसको पर भी हमें watch time hour और हमारे views के प्राप्ति होती चले जाएगी तो यह end screen सबसे main चीज़ है extra views पाने के लिए तो कोशिस यही कीजे कि आप अपने परतेक वीडियो उसके अंदर end screen का इस्तेमाल जरूर कीजे और extra views प्राप्त करते चले जाएगे और पांचवा बदलाव आपको थम्मेल का करना है ज्यान देज़ेगा दोस्तो सभी लोग अपने वीडियो के उपर ध्यान देते हैं अपनी shooting के उपर ध्यान देते हैं अच्छा equipment इस्तमाल करते हैं अच्छा mic का वो बिलकुल उप्यो करते हैं अपना यह मौन लिजे title भी सोच समझ कर रखते हैं बार-बार search करकर रखते हैं YouTube के उपर, Google के उपर search कर लेते हैं और कुछ topic भी ऐसा select करते हैं जो कि trending हो लेकिन अपने thumbnail के उपर बिलकुल भी वो ध्यान नहीं देते हैं thumbnail हमारा बिलकुल most important सीज़ है हमारे वीडियो इसको पर extra views पाने के लिए यानि कि first impression हमारा thumbnail से ही पढ़ता है हमारे thumbnail को देखकर ही audience हमारी वीडियो इसको पर आती है तो thumbnail थोड़ा सा आपको best बनाना होगा थोड़ा सा attractive बनाना होगा थोड़ा सा आकरसक बनाना होगा साथ ती साथ मैं आपको यह बोलूँगा थोड़ा सा आपको professional भी बनाना होगा यानि कि ऐसा नहीं लगे कि भाईया कोई कच्रा पट्टी हमारी है कुछ ऐसा ही उसके अंदर कुछ wasted चीज हमें देखने को मिले तो इस परकार का भी थोड़ा सा थोड़ा सा professional टाइक में बनाना है लेकिन attractive हो जिससे क्या होगा जादर से जादा audience को वह खेंच कर लाएगा और जादर से जादा audience अकर थम्मेल की और आएगी तो definite आपकी views भी बढ़ेंगे आपका watch time hour भी बढ़ेगा और definite आपकी channel की growth भी बहुत तेजी से होती चले जाएगी तो थम्मेल is a most important factor .......... दोस्तों जानिias으로 यानि हमरा थम्मेल है most important factor मारा जाता है हमारे व्यूज को extra करने के लिए हमारे व्यूज को जादा से जादा बढ़ाने के लिए तो थम्मेल को उपर आपको जादा से जादा ध्यान देना और कोसिष यह करना नहीं क्यों उसके अंदर कुछ ऐसे कलर का आपकी इस्तमाल करिए जो कि दूर से नजर आ जाएं जैसे कि रेड कलर हुआ ब्लू कलर हुआ यलो कलर हुआ इस परकार के कलर अगर आप अपने थम्मेल में लगाऊगे तो जादा से जादा ओडियंच को खेंच कर ला सेगा और आपकी व्यू प्राप्त कर सकते हो और अपनी चैनल की गरूत भी बहुत तेजी से कर सकते हो यही कुछ छोड़ी से इंफोर्मेशन दीश से आप लोग के साथ सेर कर लिजए वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक चैनल पर पहली बार आएं तो वीडियो को लाइक शेर और चैन